Hello friends, welcome to current update. दोस्तों कैसे आप लोग? दोस्तों जैसा कि मैंने आपको जानकारी दी थी कि MPPSC का नोटिफिकेशन दिसंबर महीने में आ जाएगा, अगले कुछ से तीन से चार दिन में आने वाला था। और दोस्तों यहाँ पे MPPSC ने नोटिफिकेशन डाल दिया है, तो रूल बुक आ गई, पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों इस वीडियो में, आपको पोस्ट से रिलेटेड सारी जानकारी दूंगा। उससे पहले चाहूँगा आप इस वीडियो को प्यार दिखाते हुए हमेशा की तरह लाइक कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर बेल आइकन दबाकर Subscribe कर लीजिएगा। और दोस्तों हमारा व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक मैं नीचे दे दूंगा, वहां से आपको मैं कुछ नोट्स प्रोवाइड करा दूंगा। और दोस्तों बात कर लेते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या सबसे मेन चीज़ आपकी है एग्जाम डेट ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस, यानी कि दोस्तों आपके पास समथिंग 120 दिन बचे हुए हैं आपकी एग्जाम तैयारी करने के लिए। MPPSC के प्री के लिए सफिशिएंट डेज हैं, चार महीने का आपके पास वक्त है, बिल्कुल आप इसकी तैयारी कीजिए, आपको सफलता हंड्रेड परसेंट मिलेगी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें बात कर लेता हूँ कि आपका जो प्रथम प्रश्न पत्र, द्वितीय प्रश्न पत्र होगा वो टाइमिंग आपको पता है। ठीक है, आज अट्ठाईस दो हज़ार बारह को आपका नोटिफिकेशन जारी हो गया। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि दस दो दो हज़ार इक्कीस है। इस, इस चीज़ को याद रखिएगा दोस्तों, दस तारीख के पहले पहले अपना फॉर्म भर लीजिएगा। <coughs> या तो आप मोबाइल से भर सकते हैं या फिर कंप्यूटर से जाकर आप ऑनलाइन भी जाकर फॉर्म को भरवा सकते हैं। अब अब मेन चीज़ों पे बात कर लेते हैं कि किन किन चीज़ों के लिए, जैसे कि दोस्तों देखिए पात्रता क्या है, राज्य सेवा सभी स्नान स्नातक, यानी कि आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए या फिर आप फाइनल ईयर में होने चाहिए। अगर आप फाइनल ईयर में भी हैं तो इसके लिए पात्र होंगे। आपका रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना चाहिए। ठीक है, अभ्यर्थियों का मध्य प्रदेश राज्य में रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन। अब ये दोस्तों जीवित पंजीयन जो होता है वो अनिवार्य होता है और ये अनदर राज्य के स्टूडेंट्स भी करवा सकते हैं, बट इसके कुछ क्राइटेरिया होती हैं। ठीक है, ऑनलाइन होता है दोस्तों, ऑफलाइन जाकर नहीं करवाना होता है। आप जब डालेंगे रोजगार कार्यालय पंजीयन, एमपी रोजगार कार्यालय पंजीयन, तो आपको ऑनलाइन वेबसाइट मिल जाएगी, वहां से आपको अपनी जानकारी भरनी होगी। तो जो भी अन्य राज्य के स्टूडेंट होंगे वो भी फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों किस तरीके से पोस्ट है, जो कि मेन चीज़। आप देखिए दोस्तों मैंने पोस्ट भी बताया था कि 235 पोस्ट आएगी। आ, मैंने बताया था कि समथिंग 200 से 250 पोस्ट के समथिंग आपकी वैकेंसी आएगी, और सेम उसी पे पोस्ट पर लाया इसने 235 पोस्ट लाया है। पिछली बार के अगर रिगार्डिंग बात की जाए तो एकदम आधी सीट है जितनी पिछली बार इसको सीट मिली थी। तो दोस्तों एक चीज़ और याद रखिए, पीबी ने पिछली सॉरी यहाँ पे MPPSC बोर्ड ने पिछली बार चार से पाँच बार इसकी सीट बढ़ाई थी, तो इस बार भी इसकी सीट बढ़ जाएगी। आप भी मान के चलिए कि समथिंग 300 सीट तो MPPSC कर ही देगा लास्ट लास्ट तक में। तो बिल्कुल फॉर्म भरिए, सीट्स में मत जाइए। इसका जो कट ऑफ होगा वो भी आप लोगों को पता है कि बहुत ज़्यादा हाई जाने वाला है, लेकिन उसी तैयार उस हिसाब से आपको तैयारी करनी है। इस चैनल में आपको करंट अफेयर्स से रिगार्डिंग सारे एकदम A to Z best videos locker provide कराने वाला हूं। आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी कर, करवाने वाला हूं। और दोस्तों आप अगर Unacademy के से अपनी तैयारी करना चाहते हो तो हमारा कूपन कोड यूज करके SA30 use करके आप Unacademy का subscription ले सकते हैं, या फिर प्लस फ्री फ्री क्लासेस भी देख सकते हैं। वहाँ पे भी फ्री क्लासेस देखने के लिए भी आपको हमारा कूपन कोड यूज करना पड़ेगा S A thirty M P P S C की। ठीक है, वहाँ पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप प्लस कोर्सेज लेते हैं तो। देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ और बात कर लेते हैं, राज्य व्यापार में पचा योजना पाठ्यक्रम, इसका जो सिलेबस है वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। ठीक है, तो बिल्कुल आप देख लीजिए कि शहर आपका जो परीक्षा होनी है, जो कि आपके प्राइमरी प्रीलिम्स एग्जाम होने वाले, वो बावन डिस्ट्रिक्ट में होने वाले सभी की डिस्ट्रिक्ट होगा। और आप लोगों को जिस डिस्ट्रिक्ट से आप भरेंगे उसके लिए आपको केवल मध्य प्रदेश के निवासी हो तो देखिए वर्तमान का पता देना होगा, ठीक है। आप जैसे डोमिसाइल या फिर आधार कार्ड का जो एड्रेस होता है उसके रिगार्डिंग आपको एक एड्रेस इसमें फिल करना पड़ेगा जब आप फॉर्म भरेंगे। तो ये सारी तो बेसिक सी चीज़ है जिसके बारे में आपको जानकारी भी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दूसरी चीज़ देख लेते हैं कि शारीरिक मापदंड, जो भी वर्दीधारी पद है जैसे कि जेल विभाग और जो भी अन्य पद होंगे वर्दीधारी, उसमें पुरुषों की हाइट मांग लिया है एक सौ एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर और महिलाओं की हाइट एक सौ पचपन सेंटीमीटर। सीना बिना फुलाए चौरासी सेंटीमीटर फूलना चाहिए, सीना फुलाने के बाद उन्यासी, और महिलाओं के लिए सीना फुलाना नहीं, फुलाने से कोई रिगार्डिंग चीज़ नहीं मांगेगा, ठीक है। ये हो गई आपकी बात। यहाँ पे मैंने आप लोगों को अधिक से अधिक जानकारी दे दी है कि इस किस तरीके से फॉर्म भरना है। आप लोग को ऑनलाइन या ऑफलाइन आप फॉर्म भर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मूल निवासियों के लिए ढाई सौ रुपये है और बाकी शेष श्रेणी एवं मध्य प्रदेश से बाहर के निवासियों के लिए पाँच सौ, यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए पाँच सौ और बाकी O B C S C S T के लिए जो भी एम पी के उनके लिए ढाई सौ लगेगा। पोर्टल शुल्क जो कि होगा अतिरिक्त चालीस रुपये दे होगा, ठीक है। ओ एम आर सीट आ जाएगी। यहाँ पे पहला पेपर जो आपका ऑफलाइन होना है, इस बार भी ऑफलाइन ही है, ठीक है। और आ, और जो भी जानकारी है दोस्तों मैं आपको वीडियो के माध्यम से दे देता हूँ, और जो जानकारी मैं छूट जाएगी आप कमेंट कर दीजिएगा तो मैं आपको वो जानकारी दे दूँगा। तो यहाँ पे तो अभी महत्वपूर्ण जानकारी सिर्फ इतनी ही थी, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैला दीजिए अपने दोस्तों में, और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक ले जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों। जैसे कि मैंने बताया था वैकेंसी आ गई है, तो दोस्तों बिल्कुल अगर आप Unacademy की सहायता से भी तैयारी कर सकते हैं तो एकदम ओरिएंटेड होकर आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, और ओरिएंटेड होकर वो लोग आपको पूरी तैयारी कराएंगे तो आपको एक दिशा निर्देश मिल जाएगा। अगर एक बार आप दोस्तों पैसा लगाते भी हैं तो ये देखिए कि आप सही जगह सही प्लेटफॉर्म पे पैसा लगा रहे हैं जहाँ पे आपको डाउट सेशन सारे सेशन आपको कंप्लीट मिलेंगे। तो बिल्कुल दोस्तों हमारा कूपन कोड यूज करके आप Unacademy पे अपनी तैयारी कर सकते हैं, ऐसे थर्टी कूपन कोड यूज करके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।